नमस्कार दोस्तो मैं मुकेश सर्मा और आप देख रहें मुकेश टक चैनल दोस्तो आज हम बात करेंगे solar battery के बारे में जो की luminous company की आप solar battery मिलेगी और luminous company की आप solar battery की क्या performance हैं क्या उसकी details हैं उसकी बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में लेने वाले हैं अगर आप solar लगाना चाहते हैं या आप चाहते हैं कि मुझे battery पहले ले नहीं और solar में बात में लगा पाऊं तो उसके लिए आप solar battery ले तो बहुत ही अच्छा है अधरवाइस आप normal inverter पर भी इस battery का यूज कर सकते हैं इस battery को लगा सकते हैं चला सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में हम पूरी जन कहीं लेंगे वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक जूरू करें चलिए उस तो वीडियो स्टर्ड करते हैं फ्रेंट्स जैसे कि वह इन बताया यह लूमिनेस ब्रांट की 150S की battery आपको मिलने जा रही है जो की टेल टूबर बैटरी है यह battery solar battery है जो की डालने की जरूत पड़ती है क्योंकि यह low maintenance battery है यह battery C10 rating की battery है इस battery पर आप 900 VA से लेकर 10 kVA तक का inverter यूज कर सकते हैं battery 12V की है जैसे कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग नहीं बताया था कि इसकी जो AH rating है वो 150 AH की rating है अगर AH efficiency की बात करें तो company up to 90% absency बता रही है लेकिन हम यहाँ पर मानकर चलते हैं कि 80% absency ही मिलेगी उसी के इसाब से हम calculation करेंगे की है battery कितना backup दे पाएगी कितने गंटे हमारी सब चीज़ों को चला पाएगी total power install जो इसमें हो पाएगी वो हम मानकर चलते हैं कि 20% power हम यूज नहीं कर पाएगे क्योंकि कुछ percent power हमारी battery में ही रह जाती है जिसका हम कभी भी यूज नहीं कर पाते तो यहाँ पर 20% मानते हैं कि battery में हमारी power रह जाएगी तो उस इसाब से अगर हम बात करें तो 1440 watt हम यूज कर पाएगे अब 1440 watt को आप कितना load चला पाएगे कितने गंटे तक चला पाएगे यह कोश्चन है जो कि हम इस वीडियो में जानेंगे जैसे कि आप देख पा रहे हैं अगर हम दो फैन मानते हैं और 70 watt का एक फैन मानते हैं तो 140 watt फैन की wattage होगी और एक LED TV अगर हम लेते हैं तो 60 watt का LED TV अगर हम desktop computer चलाते हैं तो करीब हम 100 watt के आसपाँ desktop computer मान लेते हैं तो इन तीनों जो आइटम है इनका टोटल लोड करीब 300 watt के असपास हो गया अब टोटल लोड जो हम रन कर पाएंगे अगर आप 1440 डिवाइट 300 करेंगे तो करीब साड़े चार गंटे के असपास आप बैकप ले पाएंगे साड़े चार गंटे तक आप इस कितने महीने की वारंटी मिलेगी यहां पर जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहां पर आपको 60 महीने की वारंटी मिलेगी अब बात करते हैं प्राइज की यहां पर प्राइज की बात करने तो आपको यह 14.900 रुपे की एमाजोन पर मिल जाएगी एमाजोन से आप खरी सकते है डिस्करप्शन लिंक दिया हुआ है आप वहाँ से जाकर भी खरी सकते हैं डायक जाकर भी एमा जान से खरी सकते हैं और आप लोकल मार्किट में भी ट्राइ कर सकते हैं तो दोस्तों यह वीडियो थी Luminous के Solar Bantry के बारे में उम्मिद आपको यह वीडियो परसंद आई होगे अगर वीडियो परसंद आई तो वीडियो को लाइक जरू करें चैनल को सब्सक्राइब करें और सेर करें चलिए जोस तो मिलते हैं अपनी नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार